समिति बाड़मेर की ई पाठशाला में आप सभी भैया बहनों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागतम। आज हम पाठ नौ, सदाचार भाग दो के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले हमने सदाचार का भाग एक पढ़ा था, आज हम भाग दो पढ़ेंगे। सदाचार व्यक्ति, सदाचारी व्यक्ति जहाँ भी जाता है प्रसन्न रहता है और अपने संपर्क में आने वालों को भी प्रसन्नता देता है। यानी सदाचारी जो व्यक्ति होता है जहाँ कहीं भी जाता है वो हमेशा प्रसन्न यानी खुश रहता है और उसके संपर्क में जो भी आता है उसको भी खुशी देते हैं, प्रसन्नता देते हैं। उसके पास सद्गुण तथा सद्व्यवहार का भंडार होता है। यानी उसके पास सद्गुण यानी अच्छे गुण और अच्छे व्यवहार का भंडार होता है। वह झूठी प्रशंसा से प्रभावित नहीं होते। झूठी प्रशंसा कोई करता उससे प्रभावित नहीं होते, वह निर्भय होते हैं, यानी बिना भय के अपना काम करते रहते हैं। विपत्तियाँ तथा प्रतिकूल परिस्थितियाँ प्राय सभी के जीवन में आती हैं। मानव है तो उसके जीवन में हर तरह की परिस्थितियाँ आती है, कभी विपरीत परिस्थितियाँ आती है तो कभी अनुकूल भी आती है। लेकिन जो सदाचारी व्यक्ति होता है वो इन परिस्थितियों से विचलित नहीं होता है। ऐसा व्यक्ति जीवन में कितनी भी बड़ी विपदा आ जाए तो उनसे मुकाबला करने की क्षमता रखता है। यानी जीवन में कितनी भी ऐसी समस्या आ जाए तो भी उनका मुकाबला यानी सामना करता है, इतनी उसमें क्षमता होती है। उसमें असीम धैर्य एवं सहन शक्ति जैसे महान गुण होते हैं। जो सदाचारी व्यक्ति होता है उसमें असीम धैर्य यानी बहुत हद तक अत्यधिक, जिसकी कोई सीमा नहीं हो, ऐसा धैर्य और सहन शक्ति जैसे महान गुण होते हैं। परोपकार करना उसका स्वभाव होता है। परोपकार का अर्थ दूसरों की भलाई करना उसका स्वभाव बन जाता है। वह अपने कार्यों से सदा दूसरों का भला करता है। लोग उस पर विश्वास करते हैं। सभा हो या समुदाय, सदाचार से युक्त व्यक्ति सर्वत्र पूजा जाता। सर्वत्र यानी हर जगह, यानी उसका ऐसा कार्य होता है कि वो दूसरों की भलाई के लिए और उस पर सब लोग विश्वास करते हैं, इसलिए वो हर जगह पूजा जाता है। सदाचार सफलता का मार्ग है जो व्यक्ति को मंजिल तक पहुंचाता है। यानी सदाचार है वो सफलता का मार्ग है।
और जो व्यक्ति को मंजिल तक पहुंचाता है। अच्छे व्यवहार के कारण कठिन काम भी सहजता से बन जाते हैं। यानी अच्छा व्यवहार उस सदाचार व्यक्ति का होने के कारण उसके जो कठिन काम होते हैं वो सहजता यानी सरलता से बन जाते हैं। इसके द्वारा मनुष्य अपनी असीम शक्ति को प्रकट कर सकता है। यानी मनुष्य के अंदर असीम शक्ति है, जब वो उस शक्ति को पहचान कर प्रकट करता है तो वो असीम शक्ति का जागृति होती है। सदाचार के बल पर असीम शक्ति को प्रकट करने वाला सामर्थ्यवान मनुष्य संत और महापुरुष के रूप में जाना जाता है। यानी सदाचार के बल पर असीम शक्ति को प्रकट करने वाला जो व्यक्ति होता है, सामर्थ्यवान मनुष्य, वो संत या महापुरुष के रूप में जाना जाता है। वे अपने महान कार्यों से महापुरुष कहलाता है। वो अपने महान कार्य, परोपकार के, दूसरों की भलाई के ऐसे महान कार्य करता है, इसलिए वो महापुरुष कहलाता है। ऐसे ही महापुरुष हमारे आदर्श होते हैं। उनका सद्व्यवहार अनुकरणीय होता है। उनका सद्व्यवहार वो कैसे होता है? अनुकरणीय, यानी उसका अनुकरण करने वाला, उसका अनुसरण करने वाला। इसे परस्पर सदा सद्व्यवहार करना चाहिए। हमें परस्पर क्या करना चाहिए? सद्व्यवहार। आपस में, परस्पर का अर्थ होता है आपस में सद्व्यवहार करना, अच्छा व्यवहार करना चाहिए। सद्व्यवहार ही वास्तव में सदाचार है, यानी अच्छा व्यवहार ही वास्तव में सदाचार है। आज के प्रश्नोत्तर। पहला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। इसमें ए, मनुष्य एक है, तो रिक्त स्थान में आएगा सामाजिक प्राणी। समाज में रहकर वह कई तरह के काम करता है। फिर है ब, सदाचारी बनने के लिए होना आवश्यक है। रिक्त स्थान में आएगा ईमानदार। प्रश्न क्रमांक दो, सही उत्तर का क्रमाक्षर छांटकर कोष्टक में लिखें। उत्तम व्यक्ति के गुण हैं। क, गुरुजनों का आदर करना, ख, मधुर बोलना, ग, विनम्र रहना, घ, उपयुक्त सभी। इसका उत्तर होगा उपयुक्त, उपयुक्त सभी। फिर है ब, सत्य बोलना एक प्रकार की तपस्या है। क, खंड, ख, व्यवहारिक, ग, अखंड और घ है असत्य। तो इसका उत्तर होगा अखंड।
प्रश्न क्रमांक तीन, विपत्ति में क्या करना चाहिए? इसका उत्तर होगा, विपत्ति में कभी विचलित नहीं होना चाहिए तथा धैर्य से काम करना चाहिए। प्रश्न क्रमांक चार, सदाचार सफलता का मार्ग है कैसे? इसका उत्तर होगा, सदाचार सफलता का मार्ग है जो व्यक्ति को उसकी मंजिल तक पहुंचाता है। अच्छे व्यवहार के कारण उसके कठिन काम भी दूसरों की सहायता से बन जाते हैं। प्रश्न क्रमांक पाँच, प्रतिकूल परिस्थितियों में भी सदाचारी व्यक्ति विचलित क्यों नहीं होता? इसका उत्तर है, उसमें असीम धैर्य और सहनशीलता जैसे महान गुण होते हैं और उसमें विपत्ति का सामना करने की क्षमता होती है। प्रश्न क्रमांक छः, महापुरुष हमारे आदर्श क्यों हैं? इसका उत्तर है, महापुरुष हमारे आदर्श हैं क्योंकि उनका सद्व्यवहार हमारे लिए अनुकरणीय है। महापुरुष सद आचरण करते हैं और हम उनके चरित्र से प्रेरणा प्राप्त करते हैं। प्रश्न क्रमांक सात, परोपकारी व्यक्ति कैसा होता है? इसका उत्तर है, परोपकारी व्यक्ति सबका भला करने वाला होता है। दूसरों की सेवा तथा उपकार करना उसका स्वभाव होता है। प्रश्न क्रमांक आठ, मनुष्य महापुरुष कब बन जाता है? इसका उत्तर है, सदाचार के बल पर असीम शक्ति को प्रकट करने वाला सामर्थ्यवान मनुष्य महापुरुष बन जाता है। आज का पाठ यही। जय हिंद।